हेलो दोस्तों, मैं नाजिम हुसैन आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नया वीडियो। दोस्तों, आज के वीडियो में आप जो स्क्रीन पे ये सीनरी देख रहे हैं, ये देखिए कितनी खूबसूरत सीनरी ये बनाई गई है MS Paint के अंदर। और MS Paint के अंदर इसको कैसे बनाएंगे आज मैं आपको बताऊंगा कि इसमें एक gradient कलर है, तीन तरह के अलग अलग gradient कलर है, एक नाइट, तीनों के नाइट व्यू है जो कि डिफरेंट डिफरेंट कलर में है। एक में शुरू में एक ट्री बनाया गया है, बाद में ये एक पहाड़ सा बनाया गया है और बाद में एक रॉक चट्टान सी बनाई गई है। तो इस तरह का आप बहुत ही आसानी के साथ MS Paint में कैसे बना सकते हैं वो आज मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए, ये मैंने इसमें ये बना रखा है, ये देखिए मैंने ये इसमें बना रखा है। अब इसके लिए मैं एक नई फाइल ले लेता हूँ। ये मैंने एक नई फाइल ले ली है। सबसे पहले हमें इसका साइज इमेज प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे और यहाँ पे हमें इसका साइज़ रखना है 1920 पिक्सल विड्थ और हाइट 1080 रखनी है। ओके कर देना है। इसके बाद आप सिंपल सा Line Tool लेंगे, Line Tool से दो लाइनें इस तरह से ड्रॉ कर देंगे ब्लैक वाली। ये देखिए दो लाइनें मैंने ये ब्लैक वाली ड्रॉ कर दी है। इसके बाद आप इन दोनों में ब्लैक कलर फिल कर देंगे। इसके बाद आप ये सबसे पहले हम blue कलर वा, कलर वाला बैकग्राउंड बनाएंगे तो दो लाइनें इस तरह से ये ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए एक लाइन ड्रॉ कर दी हमने और यहाँ पे कलर फिल कर देंगे। इसके बाद वापस से ये इससे लाइट वाली लाइन लेंगे, लाइट वाला कलर लेंगे, एक लाइन ड्रॉ इधर कर देंगे। ये देखिए एक लाइन मैंने इधर ड्रॉ कर दी, इसमें इस ये लाइट वाला कलर फिल कर दिया है और फिर इसके बाद में इससे भी लाइट वाला कलर फिल कर दिया है। इसके बाद रिसाइज इमेज के ऊपर जाएंगे, यहाँ से पिक्सल पे क्लिक करके अनलिंक करेंगे और इसमें जो Horizontal में हम वन टाइप कर देंगे और ओके कर देंगे। वापस से रिसाइज इमेज में जाएंगे, पिक्सल पे जाएंगे, अनलिंक करेंगे और इसमें हमारा जो एक्चुअल साइज़ थी वो टाइप हम कर देंगे। ये देखिए मैंने इसमें ये टाइप कर दिया है। ये देखिए हमारा blue वाला बैकग्राउंड तैयार हो गया है। अभी इसको कंट्रोल ए करके सिलेक्ट ऑल करेंगे और Cut कर लेंगे। यहाँ ये देखिए मैंने किया इसको Cut. अब Cut करने के बाद वापस से हम ब्लैक लाइन लेंगे। हमारा पहला बैकग्राउंड तैयार हो गया, लेकिन उसको हमने Cut कर लिया। वापस से दूसरे कलर के बैकग्राउंड के लिए भी सेम स्टेप है दोस्तों। ये देखिए मैं आपके सामने कर रहा हूँ। अब इस बार जो हम कलर लेंगे वो yellow वाले लेंगे, थोड़े से डार्क में। तो मैं आपको ये थोड़ा सा डार्क वाला कलर ले लेता हूँ। सेम प्रोसेस हमें फॉलो करना है जो कि हमने फर्स्ट gradient बैकग्राउंड के लिए फॉलो किया था। ये देखिए मैंने सेम प्रोसेस फॉलो किया है। इसमें ये लाइट वाला कलर फिल कर दूंगा और इससे भी लाइट वाला इधर फिल कर दूंगा। इसके बाद वही रिसाइज इमेज पे जाएंगे, यहाँ पे पिक्सल पे क्लिक करेंगे, अनलिंक करेंगे और वन पिक्सल टाइप कर देंगे। ये देखिए, और ओके कर देंगे। वापस से रिसाइज इमेज पे जाएंगे, पिक्सल पे क्लिक करेंगे, अनलिंक करेंगे और जो हमारी एक्चुअल जो साइज़ है वो टाइप कर देंगे और ओके कर देंगे। तो देखिए हमारा दूसरा बैकग्राउंड तैयार हो गया। अब हम दूस जो पहला बैकग्राउंड बना था उसको यहाँ पे हम Paste कर देंगे। Paste करने के बाद वन साइड से इसको इस तरह से छोटा कर देंगे, बराबर कर देंगे। अब वापस से सिलेक्ट ऑल करेंगे, ये देखिए वापस से हम करेंगे इसको सिलेक्ट ऑल, ये देखिए सिलेक्ट ऑल। और अब यहाँ से वापस से इसको करेंगे Cut. वापस से हमने Cut कर लिया। वापस से वही पहले वाला जो स्टेप है gradient बैकग्राउंड बनाने का वह हम फिल करें, वही बनाएंगे। सबसे पहले ये ब्लैक लाइन दो, ये देखिए मैंने ब्लैक लाइन ले ली, इसमें वही दो कलर फिल कर दिए। अब इसके बाद हम जो green मैंने जो बताया green बैकग्राउंड, वही लाइन हम ड्रॉ करेंगे। ये देखिए मैंने green बैकग्राउंड के लिए लाइन ड्रॉ की और यानी सेम हमें gradient बैकग्राउंड फॉलो करने के लिए दोस्तों हमें सेम प्रोसेस फॉलो करने हैं। लेकिन याद रखें जो हम जो ग्रेडियंट के बैकग्राउंड का फर्स्ट वाला उसको Cut करना है, कॉपी नहीं करना है दोस्तों। इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें। ये देखिए, और इससे लाइट वाला मैंने एक कलर बनाया था, ये देखिए। वापस से रिसाइज इमेज पे जाएंगे, पिक्सल पे क्लिक करेंगे, अनलिंक करेंगे और वापस से इसमें वन टाइप कर देंगे और वापस से रिसाइज इमेज पे जाएंगे, पिक्सल पे अनलिंक करेंगे। जो हमारा रियल जो था वही हमने टाइप कर दिया। तो दोस्तों ये देखिए हमारा तीसरा बैकग्राउंड तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हम जो हमने Cut किया था वह हम इसको यहाँ पे Paste कर देंगे। ये दो बैकग्राउंड आ गए। हम इसको वन साइड से इसको छोटा कर देंगे। तो ये देखिए हमारे तीन जो कलर का था वो gradient MS Paint के अंदर थ्री कलर का gradient बैकग्राउंड तैयार हो गया है। अब हम एक नई लेयर लेंगे। नई लेयर लेने के बाद सबसे पहले हमें इस पर एक मून ड्रॉ करेंगे। मून ड्रॉ करने के लिए दोस्तों आप वापस अपने विंडो सेक्शन में जाएं, नया MS Paint ओपन करें। इस वाले पे कुछ नहीं करना है, पहले आप इसको चाहें तो ये नया ओपन करना है, इस चीज़ का ध्यान रखें आप। ये देखिए मैंने दोबारा से नया ओपन किया ताकि पहले वाला पहले से ओपन रहे। अब यहाँ पे हमें मून ड्रॉ करने के लिए मैं इस पहले कंट्रोल दबाकर एक गोल सर्कल ड्रॉ करूँगा।
ये देखिए, शिफ्ट दबा के एक गोल सर्कल ड्रॉ किया है। अब मैं दूसरी ये अब एक और सर्कल ड्रॉ करूँगा जिसमें मैंने रेड कलर ले लिया है। ये देखिए, ये ये देखिए, ये मून तैयार हो गया है। और यहाँ पर मैं इसमें ये रेड कलर फिल कर दूँगा बाहर की तरफ। ये देखिए, और ये अंदर वाले में कोई भी दूसरा कलर फिल कर दूँगा। ये देखिए, ये मैंने दूसरा कलर फिल कर दिया और वापस बाहर वाले में वाइट कलर फिल कर दूँगा। ये देखिए, ये हमारा मून तैयार हो गया है। इसको उधर ले जाने के लिए दोस्तों हम यहाँ पे सिलेक्शन में लेंगे ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन और यहाँ से इसको सिलेक्ट करेंगे। याद रखें इसको ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन रखें और हम इसको यहाँ से करेंगे कॉपी। हमने ये कॉपी किया, वापस से हम हमारे जो मेन gradient बैकग्राउंड है उस पर आ गए। हमने यहाँ से एक नई लेयर ले ली थी, हमने इसको यहाँ पे कर दिया Paste. ये देखिए हमारा ये मून आ गया यहाँ पर। और अब हम चाहें इसको जो भी कलर देना चाहें, मून वैसे वाइट ही होता है तो हम इसको वाइट कलर ही देंगे। अब हम वापस से इसको कॉपी Paste कर देते हैं तीनों जगह, कॉपी और Paste. एक मून इधर आ गया और अब इसको हम Horizontal की तरह Vertical कर देंगे। सॉरी, ये हम इसको Horizontal कर देंगे। ये देखिए, और एक और वापस से मून हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। ये देखिए, अब पे कॉपी Paste कर दिया, हमारे तीनों मून आ गए हैं। अब हमें जो ड्रॉ करना है दोस्तों, अब हम यहाँ पे एक बार Brush Tool लेंगे। ये हमने Brush Tool लिया, यहाँ Airbrush Tool लेंगे और इसकी साइज़ कुछ बढ़ा देंगे। और यहाँ पे हम वाइट कलर लेके और जो हमारे स्टार्स जो हमें बहुत कम दिखाई देते हैं, ये देखिए मैंने स्टार्स में एक बना दिए हैं। ये देखो, ये आप इस तरह से स्टार को एयर ब्रश यहाँ डाल देंगे तो ये हमें नाइट का व्यू का एहसास कराएगा। ये देखिए, नाइट का व्यू का एहसास करा दिया। अब इन्हीं मून के ऊपर हम यहाँ पे थोड़ा सा ग्रे कलर लेंगे और जो इसके कोने हैं इसको यहाँ पे यहाँ पे एयर ब्रश अच्छे से फिल करेंगे ताकि स्टार थोड़ा सा मून अच्छा सा लगे। इसी तरह से इसमें भी कर देंगे, या चाहें तो हम इसी को कॉपी Paste मार के दोबारा वो कर सकते हैं, लेकिन मैं तो वैसे ही थोड़ा सा डिफरेंट लगे इसलिए यहाँ पे एयर ब्रश दे रहा हूँ। आप इनको कॉपी Paste भी कर सकते हैं। ये देखें, इसी तरह इस पर भी।
ये हमारे मून भी तैयार हो गए दोस्तों। ओके, अब हम एक और नई ले ले लेते हैं जिसपे कि हम हमारे सबसे पहले हम एक ट्री ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, ट्री ड्रॉ करने के लिए मैंने ये ब्लैक कलर ले लिया है। नाइट का सीन है तो हमें वो ब्लैक ही नज़र आएगा। यहाँ से हम पेंसिल टूल ले लेंगे, पेंसिल या Brush Tool ले लेंगे। ये देखिए, हमने Brush Tool ले लिया। इसको हम थोड़ा सा बारीक या थोड़ा सा मोटा कर लेंगे। और ये देखिए, अब हम एक इस तरह से ये एक जो भी पेड़ है, पेड़ की शेप ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए, जब भी थोड़ा सा ऊपर जाएं आप इसको थोड़ा सा बारीक कर दें, इससे क्या एक्चुअलिटी आती है। मैंने और थोड़ा सा बारीक कर दिया। ये देखिए, हमारा ये पेड़ ड्रॉ हो गया दोस्तों। यहाँ पे भी हम इसको थोड़ा सा बारीक, ये देखिए, ये हमारा पेड़ ड्रॉ हो गया। अब नीचे की तरफ हम एक थोड़ा सा इसको एक बॉटम सा दे देंगे इस तरह से। ये देखिए, ये मैंने दे दिया है। अब यहाँ पे हम ये पेंसिल टूल लेके बिल्कुल बारीक लेके यहाँ पे कुछ नेचुरल इस तरह से लाइंस ड्रॉ कर देंगे ताकि वो नेचुरलिटी आ जाए। इस तरफ भी दे देंगे। ये देखिए, ये मैंने दे दिया है। अब दूसरे में हम एक पहाड़ बनाएंगे। पहाड़ बनाने के लिए हम सिंपल सा ये एक कलर लेंगे। इसमें हम पेंसिल टूल का उपयोग कर लेते हैं और यहाँ से नीचे की तरफ से एक पहाड़ ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, इसकी साइज़ थोड़ी सी मोटी रख लेंगे। ये देखिए, ये हमने पहाड़ एक, ये देखिए, अब इसमें हम कलर फिल कर देंगे। यही हमने कलर फिल कर दिया। इसके बाद इससे लाइट कलर वाला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी। इसी तरह से एक लाइन यहाँ पे भी हम ड्रॉ कर देंगे और एक, एक लाइन यहाँ पे भी ड्रॉ कर देंगे। अब इसके अंदर हम यही कलर फिल कर देंगे। ये देखिए, मैंने कलर फिल कर दिया। और इसको नेचुरलिटी देने के लिए हम नीचे की तरफ दोस्तों थोड़ा सा ब्लैक कलर में वही एक बॉटम सा शेप बना देंगे। ये देखिए ये देखिए, ये हमारा ये बन गया है, ये हमारा पहाड़ तैयार हो गया। इसमें थोड़े से हम ग्रे कलर लेंगे और यहाँ से ये क्रेयॉन्स लेंगे, क्रेयॉन्स वाला ब्रश ले लेंगे या फिर नेचुरल पेंसिल वाला। ये देखिए, ये इस तरह से कर देंगे। अब इसके बाद हम एक रोक बनाएंगे। रोक बनाने के लिए हमने ये ब्लैक कलर लिया है। यहाँ से पेंसिल ले लेंगे, पेंसिल की थोड़ी मोटाई रख लेंगे, वन साइड से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, और एक मुंह निकालते हुए ये नीचे की तरफ इसको लेकर जाएंगे और यहीं पे एक ये इस तरह से इसका बॉटम भी बना देंगे और इसमें हम कल ब्लैक कलर फिल कर देंगे। ये हमारी रोक तैयार हो गई है, एक चट्टान सी तैयार हो गई है। और इसके ऊपर भी आप पेंसिल टूल से बिल्कुल बारीक नेचुरलिटी दे सकते हैं यहाँ पे भी। ये देखिए, ये मैंने नेचुरलिटी दे दी है। और इस रॉक के ऊपर भी आप ग्रे कलर से या किसी और कलर से आप ये पेंसिल जो नेचुरल पेंसिल है इसे इस तरह से ये थोड़ा सा लुक दे सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, बहुत ही आसानी के साथ हमने MS Paint के अंदर एक थ्री gradient कलर बनाए। उसमें अलग-अलग शेप जैसे कि ट्री हुआ, पहाड़ हुआ और रॉक एक चट्टान दिए। ये बहुत ही आसानी के साथ बनाया है। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आगे भी मैं आपके लिए और वीडियो लेके आता रहूँगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।